Hey check it out guys, स्वागत है आपका स्टोन टेक में। आज हम बात करेंगे Samsung Galaxy Z Flip 3 5G के बारे में, जानेंगे इसके फुल फीचर एंड specification और क्या है इस mobile में कुछ खास। सबसे पहले बात करते हैं इस mobile की डिस्प्ले के बारे में, जिसमें 6.7 इंचेस की फोल्डेबल डायनामिक एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलेगी। एस्पेक्ट रेशियो 22:9 होगा और स्क्रीन डेंसिटी 426 ppi होगी। अगर बात करें इस mobile की स्क्रीन प्रोटेक्शन की, तो इस mobile में गोरिल्ला ग्लास विक्टस की स्क्रीन प्रोटेक्शन भी देखने को मिल जाएगी। अब चलते हैं इस mobile के अगले सेगमेंट की तरफ, जिसमें हम बात करेंगे इसके ऑपरेटिंग सिस्टम, चिपसेट और इसके जीपीयू के बारे में। इस mobile में एंड्रॉयड 11 का ऑपरेटिंग सिस्टम होगा, चिपसेट स्नैपड्रैगन 888 5G होगा। अगर बात करें इसके जीपीयू की, तो इस mobile में एड्रीनो 660 का जीपीयू देखने को मिलेगा, जिससे कि आपको काफ़ी अच्छे ग्राफिक्स मिलेंगे गेमिंग में। अब बात करते हैं इस mobile के मेन कैमरे की, जिसमें 12 और 12 मेगापिक्सल का एक डुअल कैमरा देखने को मिलेगा। कैमरा फीचर में एचडीआर का फीचर भी मिल जाएगा। अगर इसकी वीडियो क्वालिटी की बात करें तो 4K, 1080p और 720p में अच्छी क्वालिटी की इसकी मेन कैमरे से वीडियोस और फोटो शूट कर सकते हैं। अगर बात करें इसके सेल्फी कैमरे की, तो इस mobile में एक 10 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा देखने को मिलेगा। और फ्रंट कैमरे की वीडियो क्वालिटी की बात करें तो 4K में आप अच्छी क्वालिटी की वीडियोज़ और फोटो इसके फ्रंट कैमरे से शूट कर सकते हैं। अब चलते हैं इस mobile के अगले सेगमेंट की तरफ, जिसमें हम बात करेंगे इसकी मेमोरी के बारे में। सबसे पहले बात करते हैं इस mobile के कार्ड स्लॉट की, तो इस mobile में आपको कोई भी कार्ड स्लॉट नहीं देखने को मिलेगा। इंटरनल मेमोरी 128 GB और 256 GB के वेरिएंट में होगी। अगर बात करें इस mobile के रैम वेरिएंट की, आठ जी बी में ही देखने को मिलेगा। अगर बात करें इस mobile के साउंड क्वालिटी की, तो इस mobile में एक अच्छी क्वालिटी का स्टीरियो लाउड स्पीकर भी होगा और 3.5 mm जैक आपको इस mobile में नहीं मिलेगा। अगर बात करें इस mobile के फिंगरप्रिंट सेंसर की, तो फिंगरप्रिंट सेंसर इस mobile में साइड माउंटेड होगा। अब बात करते हैं इस mobile की बैटरी के बारे में, जिसमें 3300 mAh की काफ़ी छोटी बैटरी आपको देखने को मिलेगी। अगर इसकी चार्जिंग की बात करें तो इस mobile में 15 वाट की फास्ट चार्जिंग भी होगी। अगर बात करें इसके कुछ कॉमन फीचर्स की, तो इस mobile में 3.1 टाइप सी यूएसबी पोर्ट देखने को मिलेगा। इंफ्रारेड पोर्ट का फीचर आपको इस mobile में नहीं मिलेगा। अगर बात करें इसके एनएफसी की, तो इस mobile में एनएफसी का फीचर आपको देखने को मिल जाएगा। अब चलते हैं इस mobile के सबसे इंपॉर्टेंट सेगमेंट की तरफ, जिसमें हम बात करेंगे इसके कलर, प्राइस और इसकी रिलीज डेट की। सबसे पहले बात करते हैं इस mobile के कलर की, तो ये mobile आपको ब्लैक और क्रीम कलर में देखने को मिलेगा। इंडिया में इस mobile का प्राइस 84,999 होगा। अगर बात करें इस mobile के रिलीज डेट की, तो ये mobile 10 सितंबर को रिलीज होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लेना और कमेंट करके बताना इस mobile का सबसे अच्छा फीचर आपको कौन सा लगा। तब तक के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में।